So hello everyone, J S S C Gurukul के सभी मेंबर वासियों की तरफ से आप सभी को जोहार अभिनंदन व्यक्त करते हैं। इस प्रकार झारखंड चौकीदार को लेकर के अलग अलग चार पांच जिलों में आप लोगों का नोटिस देखने को मिला है। साथ ही साथ कुछ जिलों में REJECTION LIST भी जारी कर दिया गया है। सो आइए हम लोग देखते हैं कौन कौन से जिलों से रिलेटेड चौकीदार का न्यू यहाँ पे नोटिस जारी किया गया है। सबसे पहला जिला मैं बता देना चाहता हूँ, पहला जिला है आप लोगों का बोकारो जिला को लेकर के ADMIT CARD से रिलेटेड यहाँ पे कुछ संशोधन आप लोग को देखने को मिले हैं। तो जिन अभ्यर्थी का कल यानी कि आठ सितंबर को एग्जामिनेशन है बोकारो चौकीदार का, उनके लिए फिर से पुनः ADMIT CARD जारी किया गया है और उस ADMIT CARD को भी आप लोग देख लीजिएगा। हो सकता है आप लोगों का जो सेंटर है वो चेंज हो गया होगा। दूसरा जिला हम लोग यहाँ पे बात करते हैं, दूसरा जिला हमारा लातेहार जिला। तीसरा जिला हम लोग बात करने वाले हैं गढ़वा जिला का, और चौथा जिला हमारा है जो कि सिमडेगा जिला से रिलेटेड कुछ यहाँ पे दौड़ से रिलेटेड यहाँ पे अपडेट आप लोगों को देखने को मिले। तो चलिए हम लोग आइए इन सभी जिलों का बारीकी से देखने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले ये देख सकते हैं बोकारो चौकीदार एग्जामिनेशन को लेकर के तीन बड़े अपडेट आप लोग के जारी किए गए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं जिला अंतर्गत चौकीदार समर की सीधी नियुक्ति हेतु लिखित परीक्षा जो आठ सितंबर दो हज़ार चौबीस को निर्धारित है, जिसके लिए प्रवेश पत्र जिला के website W W Bokaro dot N I C dot in पर दिनांक तीन सितंबर दो हज़ार चौबीस को अपलोड किया गया था। उक्त प्रवेश पत्र में कुछ प्रवेश पत्र में कुछ त्रुटियां प्रकाश में आई है, जिसका निराकरण जांचों उपरांत कर लिया गया है। देखिए कुछ ADMIT CARD लमसम आप लोग के चार हज़ार पचपन कुछ अभ्यर्थियों का ADMIT CARD जारी किया गया था, तो उसमें से भी कुछ ADMIT CARD में कुछ त्रुटियां पाई गई है, जिसका निराकरण कर दिया गया है। पूर्व में निर्गत प्रवेश पत्र तीन सितंबर दो हज़ार चौबीस एवं लिखित परीक्षा हेतु स्वीकृत आवेदनों की प्रकाशित सूची को निर्देशानुसार निरस्त किया जाता है। जो तीन सितंबर को ADMIT CARD जारी किया गया था उन सभी ADMIT CARD को निरस्त कर दिया जाता है, यानी कि उसको मान हटा दिया गया है, उसका मान्य नहीं होगा। उपरोक्त परिप्रेक्ष्य में संशोधित प्रवेश पत्र, फिर से आप लोगों का संशोधित किया हुआ प्रवेश पत्र अभ्यर्थियों के लिए दिनांक पाँच सितंबर को जिला के वेबसाइट पर अपलोड कर दी जा रहा है। लिखित परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु केवल संशोधित प्रवेश पत्र ही मान्य होंगे। देखिए जो दोबारा से आप लोग का ADMIT CARD जारी किया गया है वो ADMIT CARD आप लोग का मान्य होगा। तो जितने भी अभ्यर्थी बोकारो जिला से हैं, आप लोग नया वाला ADMIT CARD ऑफिशियल साइट से आप लोग जा करके लोड कर लीजिए। लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा बोकारो जिला का ऑफिशियल साइट का, वहां से पी डी एफ आप लोग लोड कर सकती हैं। अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि पूर्व में निर्गत प्रवेश पत्र के आधार पर परीक्षा में सम्मिलित होने की अनुमति नहीं दी जाएगी। देखिए जो पहले ADMIT CARD जारी किया गया था उसको लेकर के यदि आप एग्जामिनेशन हॉल में जाते हैं तो आप लोग का एग्ज़ाम हॉल में बैठने के लिए नहीं दिया जाएगा। ये देखिए पाँच सितंबर को ही आया था, बट ऑफिशियल साइट में ये कल अपलोड किया गया है और बिजी होने के कारण ये अपडेट आप लोगों को थोड़ा सा डिले हो गया, बट कोई नहीं।
ये देख सकते हैं ये संशोधन वाला आप लोग का ADMIT CARD, तो ये नया वाला ADMIT CARD है। पुराना वाला ADMIT CARD हो सकता है किसी अभ्यर्थी का सेंटर चेंज कर दिया गया हो, इसीलिए आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, ऑफिशियल साइट का लिंक आप लोग को नीचे मिल जाएगा, वहां से नया ADMIT CARD को आप लोग Download करके निकलवा लीजिएगा। अगला जिला का हम लोग बात करने वाले हैं, वो जिला है लातेहार जिला। तो लातेहार चौकीदार जिला का फाइनली आप लोग का REJECTION LIST जारी कर दिया गया है और उसी को लेकर के यहाँ पे आपत्ति दर्ज करने का समय भी निर्धारित आप लोग के लिए कर दिया गया है। अब आप लोग यहाँ पे इसका REJECTION LIST Download कैसे कीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आप लोगों का ऑफिशियल साइट का लिंक मिल जाएगा, अन्यथा आप क्रोम पे जाइएगा, W triple W dot Latehar dot N I C dot in पर जाइए, वहीं से आप लोगों को डायरेक्ट ऑफिशियल साइट पर ले जाया जाएगा। देखिए दिनांक तीन सितंबर दो हज़ार चौबीस को उपायुक्त लातेहार की अध्यक्षता में आहूत चौकीदार जिला चयन समिति की बैठक में लिए गए निर्देशानुसार लातेहार जिला अंतर्गत चौकीदार के रिक्त तिथि जो कि देखिए चौबीस अगस्त दो हज़ार चौबीस तक प्राप्त आवेदनों की स्क्रूटनी करते हुए, देखिए अंतिम तिथि कब रखा गया था, चौबीस अगस्त दो हज़ार चौबीस को, और अभी आप डेट देख सकते हैं आज हो गया आप लोग का सात सितंबर। तो चौबीस अगस्त सात सितंबर कितना दिन का ही डिफरेंस है आप देख सकते हैं, मोटा मोटी सिर्फ दस चौदह से पंद्रह दिन का समय है और चौदह से पंद्रह दिन के बीच में ही देखिए कितना फास्ट प्रोसेस आप लोग के लिए करवाया जा रहा है। सो और वही चीज़ कहीं ना कहीं आप लोगों को साबित होते हुए भी दिख रहा है, जैसा कि आप सबों को बताया गया था एग्जामिनेशन और जो भी नियुक्ति प्रक्रिया है वो चुनाव से पहले कराने के लिए पूरी समझिए कि वो है, तो उसी को लेकर के देखिए इतना कम समय में सारे प्रोसेस कैसे किए जा रहे हैं। सो देखिए अधिकृत, चलिए जो हमारा देखिए जो है स्क्रूटनी वो तैयार कर लिया गया है। प्राप्त आवेदनों में जो भी कमियां पाई गई है उसे टिप्पणी टिप्पणी वाले कॉलम में अंकित कर दिया गया है, जिस कारण से आप लोग का फॉर्म रिजेक्ट किया गया है। जिला चयन समिति के द्वारा वैसे अभ्यर्थी से जिनके कुछ कमियां रह गई है, लातेहार जिला वेबसाइट, इस वेबसाइट पर डाटा को अपलोड कर दिनांक ग्यारह सितंबर दो हज़ार चौबीस तक संबंधित अभ्यर्थी से अपने पक्ष में दावा आपत्ति प्राप्त करने का निर्णय लिया गया है। देखिए ग्यारह सितंबर दो हज़ार चौबीस तक का आप लोग का अंतिम समय दिया गया है संशोधन का, आप इसके विरुद्ध में दावा आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। देखिए ग्यारह सितंबर दो हज़ार चौबीस तक। और इसको देखिए दावा आपत्ति कैसे करना है, पहले आप अपना जो REJECTION LIST है वहाँ पे सभी अभ्यर्थियों का वो प्रखंड वाइज दिया गया है, प्रखंड वाइज प्रखंड आप Download कर लीजिएगा। और जिस कारण से रिजेक्ट किया गया है, जिस डॉक्यूमेंट्स की कमी के कारण रिजेक्ट किया गया है, उस डॉक्यूमेंट्स को लेकर के आप देखिए ग्यारह सितंबर दो हज़ार चौबीस तक कहाँ पे स्थान देख सकते हैं, उप समाहर्ता लातेहार की अध्यक्षता में गठित कोषांग समाहरणालय लातेहार में निश्चित रूप से जमा करने का सुनिश्चित करेंगे। जो लातेहार का डी सी ऑफिस कार्यालय, उपायुक्त कार्यालय है, वहीं पे जाकर के आपके जो भी जिस कारण से फॉर्म रिजेक्ट किया गया है उसका सर्टिफिकेट आप लोगों को वहाँ पे दर्ज कराना है।
अगला जिला हम लोग बात करते हैं, देखिए गढ़वा चौकीदार जिला से रिलेटेड भी आप लोग का कुछ यहाँ पे नोटिस जारी किया गया है। गढ़वा जिला में चौकीदार नियुक्ति हेतु आमंत्रित आवेदनों पत्रों के स्क्रूटनी के उपरांत यहाँ पे देखिए आप लोग का यहाँ पे भी फॉर्म है जो कि स्क्रूटनी तैयार कर लिया गया है। इसका भी फाइनली आप लोग का REJECTION LIST जारी कर दिया गया है गढ़वा जिला का। आइए हम लोग देखते हैं यहाँ पे संशोधन का भी समय दिया गया है। दावा आपत्ति या छूटे हुए प्रमाण पत्र समर्पित करने की तिथि एवं समय देखिए नौ सितंबर से लेकर के तेरह सितंबर तक यहाँ पे आप लोग को सुबह साढ़े दस से लेकर के शाम साढ़े पाँच बजे तक का समय दिया गया है। और ये चीज़ कहाँ पे आप लोग को दावा आपत्ति करना है, देखिए नया समाहरणालय भवन कल्याणपुर गढ़वा ब्लॉक ए के भूतल राजस्व कार्यालय कमरा संख्या, सारा पूरा एग्जैक्ट लोकेशन डिटेल्स आप लोग को प्लेस बता दिया गया है। इसी जगह पर आप लोग पहले REJECTION LIST जारी कर लीजिए, Download कर लीजिएगा। ऑफिशियल साइट का लिंक आप लोग को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाए। देखिए यहाँ पे डिस्क्लेमर के तौर पर भी ये चीज़ आप लोग को सूचित कर दिया गया है कि दावा आपत्ति करने के लिए निर्धारित तिथि एवं समय के उपरांत दावा आपत्ति स्वीकार नहीं किया जाएगा। अगला जो नोटिस हम लोग बात कर रहे हैं सिमडेगा जिला, जैसा कि पता होगा सिमडेगा जिला का अठारह अगस्त को ही एग्जामिनेशन हुआ था और फाइनली वहाँ का जो एग्जामिनेशन प्रश्न पूछे गए थे उसका सारा आंसर की आप लोग को जारी कर दिया गया था। और यहाँ पे देखिए जो अलग ज़िले के अभ्यर्थी हैं उनके लिए मैं यहाँ चीज़ एक चीज़ बताना चाहता हूँ। देखिए जो आप लोगों का सिमडेगा जिला में हुआ था, चार वहाँ पे लैंग्वेज पेपर क्षेत्रीय भाषा थे, चार क्षेत्रीय भाषा का अलग अलग क्वेश्चन पूछा गया था। जैसा कि आप देख सकते हैं खड़िया हो गया सबसे ऊपर में, उसके बाद फिर यहाँ पे देखिए कुड़ुक का क्वेश्चन पूछा गया है, उसके बाद फिर यहाँ पे देखिए ये मुंडारी का क्वेश्चन पूछा गया है। तो यानी चार अलग अलग लैंग्वेज पेपर का वहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था। कुछ प्रश्न है जो कि वो सबके लिए एक ही प्रश्न थे। कितने प्रश्न थे देखिए यहाँ से सबके लिए वो एक ही प्रश्न थे और कुछ कुछ है नीचे जो कि आप लोगों का वो चीज़ देखिए ये नागपुरी का हो गया, ये नागपुरी का हो गया, ठीक उसी प्रकार यानी कि पैंतीस के समथिंग तो आप लोगों का सबका जनरल क्वेश्चन पूछा गया था और बाकी प्रश्न है वो चूँकि आप लोगों का उस नागपुरी भाषा में, लेकिन यहाँ पे भी आप लोगों का झारखंडी का क्वेश्चन पूछा गया था। ऐसा बात नहीं कि यहाँ पे नागपुरी व्याकरण ये सब। देखिए बिरसा मुंडा का जन्म हो, यानी कि भाषा नागपुरी भाषा का यूज किया गया था। जो लैंग्वेज हम लोग उच्चारण करते हैं उस लैंग्वेज का उस वर्तनी का यूज किया गया था, लेकिन क्वेश्चन था झारखंड का ही क्वेश्चन था। तो यहाँ पे बस यही चीज़ देखा गया है कि आप उस भाषा को पढ़ सकते हैं कि नहीं पढ़ सकते, रीड कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। उसका व्याकरण भले नहीं जानते हैं कोई बात नहीं, लेकिन उसका भाषा को रीड करना आना चाहिए। वो इसलिए ऐसा किया गया है। देखिए कोई भी डॉक्यूमेंट्स होता है, लोगों को जब आप गांव घर में जाइएगा समझाने के, भले आप व्याकरण नहीं जानिएगा कोई बात नहीं, बट जो प्रोनाउंसिएशन होता है, जो आपको बात करने वार्तालाप करने का है, तो वो उस भाषा में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, वही चीज़ जांच करने के लिए यहाँ पे कुछ झारखंड जीके के क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए पर्व त्यौहार ये सब से भी रिलेटेड पूछा गया है कि वो आप लोगों का उस भाषा में दिया गया है। बाकी चलिए यहाँ पे सिमडेगा चौकीदार के जितने भी अभ्यर्थी हैं आप लोगों का एडमि ये फाइनल आंसर की जारी कर दिया गया है। यहाँ से आप लोग आंसर शीट मिला लीजिए। और आप लोग का दौड़ का डेट जो दस ग्यारह को डिसाइड किया गया था उसमें भी बदलाव हुआ है, नोटिस जारी। देखिए यहाँ पे आंसर शीट जो जारी किया गया उसके विरुद्ध में कुछ यहाँ पे बातें कही गई है। प्रकाशित उत्तर कुंजी पर किसी भी उम्मीदवार को अगर कोई आपत्ति हो तो अपना दावा आपत्ति कार्यालय जिला सामान्य शाखा सिमडेगा में नौ सितंबर दो हज़ार चौबीस तक आप लोग दावा आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। देखिए किन्हीं का अभ्यर्थी का जैसे आप लोगों ने एग्ज़ाम दिया है तो आंसर की भी जारी कर दिया गया है। यदि आपको लगता है कि नहीं इसका आंसर ये होना चाहिए, मेरा गलत आंसर, मेरा गलत ये चीज़ दे दिया गया है, तो उसके विरुद्ध में आप लोग दावा आपत्ति दर्ज कर सकते हैं नौ सितंबर दो हज़ार चौबीस को। देखिए नौ सितंबर दो हज़ार चौबीस तक ये समय आप लोग को आपत्ति दर्ज करने का दिया गया है। और फाइनली जो दौड़ होगा, दौड़ का भी डेट को लेकर के देख सकते हैं। फाइनली यहाँ पे दौड़ को लेकर के जो आप लोग का निर्धारित तिथि तय किया गया था दस और ग्यारह सितंबर को, तो इसमें अभ्यर्थी को शारीरिक जांच हेतु तिथि निर्धारित किया गया था, उसे अपरिहार्य कारण से स्थगित किया जाता है। नई संशोधन तिथि की घोषणा की सूचना स्थानीय एवं दैनिक जो भी समाचार पत्र एवं सिमडेगा जिला के ऑफिशियल वेबसाइट पर आप लोग का जारी कर दिया जाएगा। ये देखिए डेट आप लोग का पहले फिक्स कर दिया गया था दस और ग्यारह सितंबर को, चूँकि आप सबों को पता होगा आठ और नौ सितंबर को ही जस्ट आप लोग का उत्पाद सिपाही का दौड़ समाप्त होने वाला है। और बस उसी दौड़ के कारण ही आप लोग के जितने भी जिला में एग्ज़ाम हो गया है, दौड़ इसीलिए रुका है चूँकि अभी उत्पाद सिपाही का दौड़ चल रहा है। और आप सबको पता होगा उत्पाद सिपाही का दौड़ को अभी फाइनली आगे बढ़ा गया दिया गया है डेट दस ग्यारह सितंबर और भी आगे बढ़ा दिया गया है इस कारण से। और पलामू जिले का जो जिनका सेंटर दिया गया था उनका दौड़ का भी डेट अभी नहीं दिया गया है, तो इस कारण से आप परिहार कारण लिख दिया गया है और इस डेट को भी आप लोग का बढ़ा दिया गया है। तो आप देख सकते हैं इस भर्ती के प्रति कितनी एक्टिवनेस देखने को मिल रही है। ज़रा सा भी एक दिन का समय मौका नहीं दिया जा रहा है। देखिए आठ नौ को समाप्त होने वाला था, तुरंत दस तारीख तो को कंडक्ट करवाया जा रहा है दौड़। तो कितना प्रबुद्ध है समझिए कि इस वैकेंसी को लेकर के। इसीलिए मैं है हर एक जिला के अभ्यर्थी जहाँ पे आप लोग का एग्जामिनेशन दौड़ नहीं हुआ है, आप लोग फुली डेडिकेटेड हो जाइए इस एग्ज़ाम को लेकर के। जितना हो सके आप दम खम लगा दीजिए, पूरी मेहनत लगा दीजिए। तो चलिए फाइनली मैं यहाँ पे साथ ही साथ और एक अपडेट दे देना चाहता हूँ कि चाहे आप जिस ज़िला से भी संबंध रखते हो, जैसा कि अभी पता होगा लातेहार, पाकुड़, इन सभी ज़िला में, गढ़वा ज़िला में आप लोग का REJECTION LIST जारी कर दिया गया है। और जहाँ तक लगते हैं कि आप लोग के एग्जामिनेशन यहाँ पे भी दस से पंद्रह दिन के बीच में आप लोग का एग्जामिनेशन वो डेट कंडक्ट करवा लिया जाएगा। तो जितने भी अभ्यर्थी जिनका फॉर्म एक्सेप्ट हो चुका है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाइएगा, वहाँ पे J S S C Gurukul J S S C Gurukul का ऐप का लिंक मिल जाएगा, एप्लीकेशन का लिंक, आप वहां पे जा कर के Download कर लीजिए। वहां पे क्लासेस आप लोगों के डेडिकेटेड वे में सिलेबस के अकॉर्डिंग जो न्यू पैटर्न पूछा गया गुमला, गिरिडीह और सिमडेगा जिला में, बस उसी पैटर्न के आधारित वहाँ पे क्वेश्चन और थ्योरी के नोट्स, चाहे झारखंड जीके हो, चाहे आप लोग का अपना जिला जीके हो, चाहे लैंग्वेज पेपर हो, तीनों सेक्शन को कंप्लीट वहाँ पे आप लोग के theory classes, chapter wise M C Q, हर एक चीज़ वहाँ पे आप लोगों को उपलब्ध करा दिया गया है। तो जिन अभ्यर्थियों को क्लासेस की ज़रूरत है कि नहीं हम लोग को सिलेबस के अकॉर्डिंग ऑथेंटिक कंटेंट, चूँकि अभी ये अंतिम समय में इधर उधर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है और वो समय भी नहीं बचा है, सिलेबस अकॉर्डिंग पढ़िएगा तो जितना दिन का भी समय बचा हुआ है आप लोगों के बहुत ही आसानी से आप लोग एग्ज़ाम क्रैक ले चले जाइएगा। बस यहाँ पे है समझना सिलेबस को और कंटेंट को पढ़ना। तो आप उस ऐप को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जा कर के Download कर लीजिए, वहाँ पे क्लासेस आप लोग के लॉन्च करा दिए गए हैं। यदि आप लोग को किसी तरह का कोई दिक्कत होता है एप्लीकेशन लोड करने में तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, nine one four two three eight seven zero two one, इक्यानवे बयालीस अड़तीस सत्तर इक्कीस। किसी तरह का कोई भी दिक्कत होती है एप्लीकेशन लोड करने में या फिर या आपको क्लासेस में जुड़ने में तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, हमारी टीम आप लोगों से संपर्क करके सारी जानकारी बता देगी। यदि डायरेक्टली फ़ोन वो चीज़ नहीं हो पाता है पिकअप तो आप लोग व्हाट्सअप में अपनी मैसेज छोड़ दीजिएगा, हमारी टीम व्हाट्सअप से ही डायरेक्टली आप लोगों को, को कनेक्ट कर लेगी। और ये अंतिम क्षण है, अंतिम मौका आप लोगों के लिए समझ लीजिए। झारखंड की क्या स्थिति है वो तो पता ही है एग्जामिनेशन का, और हर एक वीडियो में ये बताते आ रहा हूँ शुरुआत से ही आप लोगों का कि चौकीदार का लिए आप लोग पूरा तत्पर हो जाइए, क्योंकि इसका कोई रुकावट ही नहीं है, कहीं कुछ रुकने वाला नहीं है इस वैकेंसी में। और चुनाव से पहले भी सारे प्रोसेस नियुक्ति पत्र यहाँ पे आप लोगों के सौंप दिए जाएंगे। और ये इतना अच्छा आप लोगों के लिए भर्ती है। मुझे मालूम है कि आप लोग अपर पोस्ट का तैयारी कर रहे हैं, झारखंड पुलिस, दरोगा, सीजीएल, ये सब का, जे पी एस सी का कुछ अभ्यर्थी कर रहे हैं, वो चीज़ मुझे पता है। बट अभी एक विद्यार्थी के लिए सबसे बहुत ही ज़रूरी है वो एक जॉब। जॉब यदि मिल जाता है तो वो कहीं ना कहीं मेंटली स्टेबल हो जाते हैं। और सबसे बड़ी बात अभी है मेंटली स्टेबल। आप एक प्लेटफॉर्म पे एक जगह आप सेटल हो जाइए। बाकी यहाँ पे देखिए एक ज़रा सा भी वर्कलोड नहीं है, अप डाउन घर से करना है, पूरा समय आप लोग को पढ़ने को मिलेगा। उसके बाद अपर पोस्ट का तैयारी कीजिए, एक को टारगेट कीजिए, ज़रूर निश्चिंत जब भी वैकेंसी आएगी वहाँ पे आप लोग को सफलता मिलेगी।